हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सबका Recipesbysandhya में। आज हम बनाने जा रहे हैं उरद दाल के क्रिस्पी पकोड़े। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन भी प्रेस कर दे ताकि मेरी आने वाली नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो स्टार्ट करते हैं हम आज की अपनी रेसिपी। यहाँ पे मैंने 1 कप उड़द का भीगा हुआ दाल लिया है, मिक्सी जार में डाल लेंगे। ज़रूरत के अनुसार पानी डाल के दरदरा पेस्ट तैयार कर लेंगे। पीसे हुए दाल को बाउल में निकाल लिया है। एक बड़े साइज का प्याज कट कर लिया है बारीक बारीक। हाफ टी स्पून लहसुन का पेस्ट, 2 हरी मिर्च बारीक कट की हुई, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1/4 टीस्पून मिर्च पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, 1/4 कप बारीक कट किया हुआ हरा धनिया। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। गैस ऑन करेंगे, कढ़ाई रखेंगे गरम होने के लिए। कढ़ाई गरम हो चुका है, ऑयल डाल लेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ऑयल चेक कर लेते हैं। यहाँ पे एक टूथपिक लिया है, ऑयल में डिप करके देखेंगे। ऑयल से काफ़ी अच्छे बबल्स उठ रहे हैं। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस को मीडियम पे कर लेंगे। हाथ को हल्का सा गीला कर लेंगे पानी से। पकौड़े के मिश्रण से थोड़ा थोड़ा सा पोर्शन लेंगे। गरम ऑयल में बिल्कुल आराम से डालते जाएंगे। मैं यहाँ पे पकौड़े का मिश्रण गरम ऑयल में हाथ से डाल रही हूँ। आप अपनी सुविधा के अनुसार चम्मच से भी डाल सकते हैं। एक बार में जितना आसानी से फ्राई हो पाएगा उतना ही रखेंगे। पकौड़े एक साइड से क्रिस्पी होने लग गए हैं, उलट पलट कर देंगे। थोड़ी थोड़ी देर पे पकौड़ों को उलट पलट करते हुए चारों तरफ से क्रिस्पी होने तक फ्राई करना है। पकौड़े अच्छे से क्रिस्पी हो चुके हैं चारों तरफ से, ऑयल से बाहर कर लेंगे। पकौड़े टिश्यू पेपर के ऊपर रखते जाएंगे ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो निकल जाएगा। फिर से हाथ को गीला करेंगे पानी से, थोड़ा थोड़ा सा पकौड़े का मिश्रण गर्म ऑयल में डालेंगे। जैसे हमने पहले पकौड़े फ्राई किए थे सेम तरीके से बाकी के पकौड़े भी फ्राई कर लेंगे। हमारे उरद दाल के क्रिस्पी पकौड़े बनके बिल्कुल रेडी है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें उरद दाल के क्रिस्पी पकौड़े। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching my video.